Hello everyone, welcome to my channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। दोस्तों आज मैंने स्टॉक चुना है indusind Bank लिमिटेड। आज मैं आप सभी को indusind Bank के ऊपर आप फ्रेश एंट्री कहां करें एंड आपका एग्जिट लेवल क्या होगा, मैं आपको चार्ट एनालिसिस करते हुए आगे चल के वीडियो में बता दूंगा। और मैंने अपने पिछले वीडियो में ही आप लोगों को बता दिया था कि इसके अंदर छोटा सा छोटा रिवर्सल आने वाला है, बस आपको स्टॉक को होल्ड करना चाहिए बाइंग के लिए। मैंने उसके अंदर आप लोगों को टारगेट्स एंड लेवल्स भी समझा चुका हूँ। देखिए आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो एक बार देख लीजिए, आपने वो वीडियो को देखा हुआ है तो दोस्तों इस वीडियो को भी देखिए, आपको अच्छा सा अच्छा रिकॉल हो जाएगा और आपको इस स्टॉक के ऊपर अच्छा सा अच्छा टारगेट्स का लर्निंग भी हो जाएगा। दोस्तों मैंने पिछले वीडियो के अंदर जो intraday tips दिए थे वीडियो के आखिरी में, वो भी पूरे सक्सेसफुल हो चुके हैं। आपने वो वीडियो देखा होगा तो आप वो intraday tips के ऊपर आपने फॉलो करके ट्रेड करा होगा तो भी आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा हुआ होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो एक बार जाइए देखिए, उस पर पेपर वर्क करिए, आपको खुद समझ में आ जाएगा। आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। दोस्तों मैंने आप लोगों को एक लेवल्स बताए थे, इसके ऊपर कुछ टारगेट्स बताए थे, वो टारगेट्स तो इसने अचीव करने की सोची ही नहीं, वो मैं बता दिया था वीकली एंड मंथली टारगेट्स के लिए, वो अभी अचीव नहीं हुआ है। पर इसके अंदर जो रिवर्सल लिया है मैंने इसके बारे में भी आप लोगों को बता दिया था। पर देखिए आप पैनिक मत होइए, क्योंकि इसके अंदर जो मूवमेंट बनने वाला है इस रिवर्सल के बाद वो बाइंग का ही बनने वाला है। बस फोकस करिए आप स्टॉक के अंदर बाइंग का ही, क्योंकि देखिए दोस्तों एक सक्सेसफुल ट्रेडर बनने के लिए स्टॉक को बाइंग ही करना चाहिए। देखिए बाइंग के अंदर कभी भी नुकसान नहीं होता है। नुकसान कैसे होता है, देखिए आप सोचते हैं कि साल के लिए रखे, दो साल, तीन साल, चार साल। देखिए दोस्तों जो पिछले ज़माने में हम लोग कुछ भी नहीं था, इसके लिए स्टॉक रखने से अच्छा से अच्छा ऊपर आते हुए दिखेंगे। अब कैसा है दोस्तों स्टॉक मार्केट कि कितना वॉलेटाइल है, यानी कितना प्राइस फ्लक्चुएशन है। जब हम लोगों को प्रॉफिट आ रहा है जब भी हम लोग प्रॉफिट में जाके एग्जिट हो जाना चाहिए। अगर आप देख रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए रखने के लिए, देखिए मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, ज़्यादातर ऐसे आईडीएफसी बैंक है और बहुत कुछ बैंक है दोस्तों जो एक ज़माने में टू थर्टी, टू फोर्टी लेवल्स पे चलते थे, आज के दिन देखिए सत्रह अठारह रुपये में चल रहे हैं। तीन साल के नीचे की बात है दोस्तों। अब देखिए वो स्टॉक कहाँ चल रहा है आप सभी को पता है। इसके लिए हम लोगों को बाइंग के अंदर कभी भी प्रॉफिट आ रहा तो एग्जिट हो जाना चाहिए और दूसरे स्टॉक पे चले जाना चाहिए ट्रेड करने के लिए। इसके लिए मैं आपको एक ही बात बोलता हूँ मेरे हर वीडियो में कि आप लोग सक्सेसफुल ट्रेडर बनना चाहते हैं तो बाइंग ही करिए। क्यों बाइंग करिए? सेलिंग में देखिए दोस्तों, अगर आप सेलिंग कर रहे हैं उसमें प्रॉफिट आया तो ठीक है, अगर नुकसान आया तो भी आपको आपकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती आप लोग की आपको सेलिंग करें, शाम होते होते ऑटोमेटिक नुकसान में ही वो हट जाता है। अगर आपको छोटे नुकसान में भी हटाना है तो आपको पसंद ही नहीं रहता है कि नुकसान में हटा दे, फिर भी आपको ज़बरदस्ती नुकसान में हटाना पड़ता है। इसके लिए आप बाइंग करें तो क्या करिए, बाइंग भी ऐसे स्टॉक पे करिए जो मैं आपको बाइंग बोलने के लिए कहता हूँ वो इस लेवल पे भी है दोस्तों। मैं आपको आगे चल के चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा। बाइंग करने से क्या होगा, देखिए अगर आप बाइंग कर रहे हैं आज के दिन टारगेट अचीव हो गए, ठीक है, अगर आज के दिन टारगेट अचीव नहीं हुए तो आप कल के दिन उसको डिलीवरी में चेंज कर ले सकते हैं, या आपका ऐप में कुछ अलग होगा, C N C carry and cash, cash and carry होगा, ऐसा कुछ होगा। देखिए आप वैसा भी कर ले सकते हैं, जो इंट्राडे है उसको चेंज कर ले सकते हैं डिलीवरी में। देखिए इसके अंदर क्या होगा, आपका नुकसान तो नहीं होगा। अगर उस दिन नुकसान हो चुका है तो भी अगले दिन एक हफ्ता एक महीने के अंदर फिर से वो लेवल्स आएंगे तो आप प्रॉफिट में ही हटाएंगे, नुकसान में तो नहीं हटाएंगे बाइंग के ऊपर। पर इंट्राडे में सेलिंग पे खेलेंगे तो आपको प्रॉफिट आया नुकसान आया तो आपको एग्जिट होना पड़ेगा। दोस्तों सक्सेसफुल ट्रेडर बनिए, बस बाइंग का ही सोचिए, आपको फुल कॉन्फिडेंस है हंड्रेड परसेंट का तो ही सेलिंग पे जाइए, वरना मत जाइए। अब आ जाता हूँ इसके अंदर जो मूवमेंट बना था उस मूवमेंट के ऊपर बात करने के लिए। थर्ड जुलाई 2020 फ्राइडे के दिन indusind Bank का क्लोजिंग प्राइस है 487.20 पैसा। उस दिन इसका डे हाई है दोस्तों 500 एंड डे लो है 484.35 पैसा। देखिए इसके अंदर 500 से लेके 484 का मूवमेंट है दोस्तों, बहुत छोटा मूवमेंट है, क्योंकि इसके अंदर जो प्राइस एक्शन होता था यानी जो मूवमेंट पकड़ता था इंट्राडे के अंदर पूरे 35 से लेके 40 रुपीज़ का पकड़ता है, वो लेवल्स फिर से आने वाले हैं। बस आप इसके अंदर बाइंग ही करिए। देखिए वो कैसे आने वाले हैं, मैं आपको आगे चल के चार्ट एनालिसिस करते हुए समझा दूंगा। तो दोस्तों ये स्टॉक बस रिकवरी कर रहा है अपने नुकसान या अपने कुछ भी लोग बायर सेलर जिस लोगों ने इसके अंदर ट्रेड कर रहे हैं उसको ये प्रॉफिट ही रिकवरी करेगा, कोई सा भी स्टॉक नुकसान रिकवर नहीं करेगा। ये प्रॉफिट ज़्यादा से ज़्यादा रिकवर करने को देख रहा है हम लोगों को ऐसे लेवल्स बता के। यानी इसमें क्या होगा, ऊपर कहीं भी बाई कर चुके होंगे आप लोग होंगे, आपके दोस्त होंगे, कोई भी होंगे, ऊपर कौन से भी लेवल पे बाई कर चुके हैं, स्टॉक को नीचे जाता हुआ देख के पैनिक में आके सेल भी कर रहे होंगे। इसमें क्या होगा, कंपनी का ही प्रॉफिट होगा, आपका तो घाटा होगा। इसमें मेरा घाटा तेरा कुछ नहीं जाता, कंपनी का पॉलिसी ही यही होता है दोस्तों। बस कंपनी का काम यही है कि हम लोगों को पैनिक करें, हम लोग स्टॉक बेच दे, वो प्रॉफिट कमाए। देखिए दोस्तों हम लोगों को कंपनी को प्रॉफिट नहीं देना है, हम लोगों को खुद को प्रॉफिट लेना है। वो कैसे है मैं आप लोगों को बता दूंगा। देखिए अब मैं आ जाता हूँ इसके ऊपर छोटा सा ट्रिक बताने के लिए। वो ट्रिक अभी इसके अंदर तो इधर ये लेवल्स पे नहीं है, उसके पहले लेवल्स पे वो है दोस्तों जो इसने गैप अप ओपनिंग किया था सेकेंड जुलाई, और इसके अंदर जो गैप अप ओपनिंग हुआ था 30 जून को, और इसके अंदर और एक जो गैप डाउन ओपनिंग हुआ था 29 जून को, ये पूरे क्लोज करते हुए आ रहा है। ये छोटा सा ट्रिक है दोस्तों, इसके अंदर बाइंग जाने का, कैसा बाइंग जाता है उसके ऊपर मैं डिपेंड करके आपको बात कर रहा हूँ। देखिए अब देखिए इसके अंदर फिर से 496 लेवल्स आने वाले हैं इसके हिसाब से देखे तो, और अपन इसके हिसाब से देखे तो भी 487 के लेवल्स तक तो ये आ चुका है ऑलरेडी। उसके बाद ये देखिए इसके अंदर फिर से 4 यानी 482, 484 लेवल्स, यानी अपन लोग कल भी देख सकते हैं कि इस लेवल को जाते हुए ही इसके अंदर छोटा सा मूवमेंट बनाए। देखिए मैं मोटी मोटी बात कर रहा हूँ, देखिए मैं आप स्टार्ट कर दूंगा कि यहाँ से ये लेवल लेके तोड़ेगा तो नीचे जाएगा, यहाँ से लेवल तोड़ेगा तो ऊपर जाएगा, ये लेवल पकड़ेगा तो नीचे जाएगा। मैं ऐसा बात करने लगा तो दोस्तों आप लोग कंफ्यूज नहीं, ऊपर से सुपर से ऊपर का कंफ्यूजन में आप आ जाओगे। इसके लिए मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करने के लिए छोटे छोटे ट्रिक्स बताता हूँ स्टॉक मार्केट के अंदर की बाइंग कैसे होता है। देखिए आप कल के दिन इधर भी बाइंग कर चुके हैं 487, 490 लेवल्स किधर भी बाइंग कर चुके हैं। अगर ये 472 के लेवल्स को गया तो भी आप कितना भी स्टॉक 487 पे बाई कर चुके हैं, आप इधर उसका आधा सा आधा स्टॉक बाई कर लीजिए, इसका आपका एवरेज बन जाएगा 80 के पास, 82 के पास, किधर भी बन जाएगा। आप लोगों को इस लेवल के ऊपर जाता हुआ दिखा तो आपको डबल प्रॉफिट होगा दोस्तों। देखिए मैं आपको समझा चुका हूँ लेवल्स एंड टारगेट्स। अब आ जाता हूँ direct level and direct targets पे। आप टारगेट लगा के चलिए, कल के दिन यानी मंडे के दिन बाइंग कर रहे हैं तो 510 का, अगर मंडे के दिन भी अचीव नहीं हुआ उसके दूसरे तीसरे दिन अचीव हो जाएगा दोस्तों। जब भी मैं आपको वीडियो अपलोड करके बता दूंगा अचीव हो गया, अब अचीव नहीं हुआ तो भी क्या करना चाहिए आप लोगों को बता दूंगा। पर आप लोगों को स्टॉक को सेल करने की सजेशन मैं अपने को से भी वीडियो में नहीं देता हूं। आप मुझे पर्सनली मेल करना चाहते तो भी मेल करिए, इसके अंदर कौन से कौन से लेवल्स एंड कौन से कौन से टारगेट्स आपको समझ में नहीं आए, मैं मेल में भी आप लोगों को समझा दूंगा। देखिए इसके अंदर 470 लेवल के नीचे गया तो ही थोड़ा पैनिक सिचुएशन है, फिर भी आप पैनिक मत होइए। मैं हूं दोस्तों आप लोगों का दोस्त, यारों का यार, जिगरी दोस्त हूँ दोस्तों। आप लोगों को अच्छे से अच्छा टारगेट निकाल के बताऊंगा अगर इस लेवल के नीचे भी गया तो, क्योंकि इधर इसका strong base and strong support बन चुका है। अगर मार्केट शाम के टाइम क्लोज हो रहा है तो भी 470 के नीचे लेवल के नीचे क्लोज होगा तो ही इसके अंदर हम लोग पैनिक होने की सिचुएशन है। अगर क्लोज नहीं हो रहा है, ऊपर ही क्लोज हो रहा है तो भी हम लोगों को अच्छा सा अच्छा बाइंग मूवमेंट आएगा 510 के लेवल्स तक। ये मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन लिंक के अंदर लिंक है, जाइए हिट करिए और ज्वाइन कर लीजिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market updates के लिए।
दोस्तों मैं अपने हर वीडियो में नो लॉस स्ट्रैटेजी बताता हूँ, इस वीडियो में भी बताऊंगा। उससे पहले टारगेट्स निपटा दूंगा दोस्तों, जल्दी से जल्दी टारगेट्स निपटा दूंगा, आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। देखिए आप चाहे तो टारगेट्स का स्क्रीनशॉट भी निकाल सकते हैं। स्क्रीनशॉट निकालने के बाद आप 30 या 40 सेकंड स्किप करिए वीडियो को, उसके बाद भी आप सुन सकते हैं मेरा नो लॉस स्ट्रैटेजी। चलिए मैं आ जाता हूँ टारगेट्स के ऊपर। ये टारगेट्स जो मैंने निकाला हूँ दोस्तों, ये सिक्स्थ जुलाई मंडे 2020 के लिए निकाला हूँ। और ये जो क्लोजिंग प्राइस दिया है indusind Bank ने थर्ड जुलाई फ्राइडे 2020 को दिया है 487.20 पैसा के पास। मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है बाइंग साइड के लिए 490, बाइंग साइड का पहला टारगेट होगा 495, सेकंड टारगेट होगा 498, स्टॉप लॉस होगा 485 के पास। मेरा एक्सपेक्टेड प्राइस है सेलिंग के लिए 485, 485 का पहला टारगेट है दोस्तों 481, सेकंड टारगेट है 479, स्टॉप लॉस के साथ चलिए 490 के पास। चलिए मैं टारगेट निपटा चुका हूँ, अब आ जाता हूँ मैं स्ट्रैटेजी के ऊपर। देखिए दोस्तों स्ट्रैटेजी सिंपल है, मैं अपने हर वीडियो में बताता हूँ, वही सेम स्ट्रैटेजी है, मैं भी वही स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करता हूँ, मेरे को अच्छा से अच्छा प्रॉफिट होता है। आप भी देखिए स्ट्रैटेजी इस्तेमाल करिए, आपको अच्छा से अच्छा प्रॉफिट होगा और नुकसान होगा तो भी कम से कम होगा। दोस्तों आ जाता हूँ स्ट्रैटेजी के ऊपर। बस आप इमेजिन करिए कि कल आप इसके ऊपर कितना भी क्वान्टिटी बाई कर रहे हैं, 10, 100, 20, 50, आप कितना भी क्वांटिटी बाई कर रहे हैं, आपका क्वांटिटी हो गया दोस्तों पूरा का पूरा। आप कितना बाई कर चुके हैं, 100% क्वांटिटी हो गया। आप कितना भी बाई कर रहे हैं, 5 बाई कर रहे हैं तो भी 100% क्वांटिटी है। आप क्या करिए, 75% पहले टारगेट पे, 25% सेकंड टारगेट पे लगा लीजिए। टारगेट लगाने के बाद स्टॉप लॉस भी लगाइए दोस्तों 485 के पास। इसमें क्या होगा, पहला टारगेट अचीव हो गया तो 75% का प्रॉफिट, सेकंड टारगेट अचीव हो गया तो 25% का प्रॉफिट। पर यह दोनों को क्लब करके देखेंगे तो आपको 125% का प्रॉफिट होगा ही होगा। अगर पहला टारगेट अचीव हो गया है, सेकंड टारगेट अचीव नहीं हुआ है, तो अभी देखिए वो सेकंड टारगेट में जो 25% का क्वांटिटी है पहले टारगेट पे लगा लीजिए, आपको पूरा का पूरा 100% प्रॉफिट होगा। उससे पहले स्टॉप लॉस भी अचीव हो गया तो आपको कम से कम नुकसान होगा। दोस्तों देखिए आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हैं, आपको टारगेट स्ट्रैटेजी समझ में नहीं आ रहे तो आप मेरे टारगेट स्ट्रैटेजी पे चल सकते हैं। आपके टारगेट है, आपके पास स्ट्रैटेजी नहीं हो तो मेरे स्ट्रैटेजी पे चलिए, आपके पास स्ट्रैटेजी है टारगेट नहीं है तो भी मेरे टारगेट पे आप चल सकते हैं, आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा होगा। दोस्तों देखिए आप ये टारगेट या स्ट्रैटेजी पे चलेंगे या आपके खुद के टारगेट्स खुद के स्ट्रैटेजी पे भी चलेंगे, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है कि इसके एंट्री एंड एग्जिट लेवल्स क्या है तो भी आप ये टारगेट लेके चल सकते हैं। मैं जो आपको चार्ट एनालिसिस में लेवल्स बताया हूँ वही लेवल्स पे आप चल सकते हैं, आपको अच्छा सा अच्छा मुनाफा होगा, आप स्टॉक मार्केट में सर्वाइव कर सकेंगे, आप अच्छा वेल्थ एंड प्रॉफिट भी कमाएंगे। दोस्तों आज के दिन मेरे तरफ से इतना ही है, धन्यवाद। Thank you for watching my video.